हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिजाइन का बेबी कैप। और देखिए इसको मैंने बिल्कुल ही अलग तरीके से बनाया है। देखिए इसकी झालर जो है वो बिल्कुल अलग तरीके से मैंने बनाई है। और ये जीरो से लेके करीब दो साल के बच्चे के आ जाएगा। देखिए काफ़ी बड़ा है और बूल हमारी थोड़ी सी मोटी है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर आपकी बूल पतली है तो ये छोटा बन पाएगा और मोटी है तो उस हिसाब से बन पाएगा। तो आप अपने हिसाब से इसमें फंदे लेके और साइज अपने हिसाब से इसको बना सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए सबसे पहले मैं फंदे लूँगी। तो फंदे मैं सिंगल बूल से ले रही हूँ। आप किसी भी तरह से यहाँ पे फंदे ले सकती हैं अपने हिसाब से। फंदे बिल्कुल मैं सिंपल डाल रही हूँ जो बिगनर्स भी डाल सकते हैं ऐसे। तो इस तरह से हम फंदे ले लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे बावन फंदे मैंने ले लिए हैं, फिफ्टी टू फंदे। अब देखिए हम यहाँ से ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये देखिए पांच फंदे हमने उल्टे बुने। और देखिए इसमें चार के मल्टीपल से फंदे पड़ेंगे। चार के मल्टीपल लेके आप दो फंदे ऐड कर लीजिए तो आपका डिजाइन सेट हो जाएगा। अब देखिए चार फंदे हमने ये बनाए, एक ये साइड फंदा लिया है मैंने और आगे चार चार फंदे हम रखेंगे। अब यहाँ पे हम फंदा बढ़ाएंगे तो फंदा इस तरीके से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, ये नौ फंदे मैंने बढ़ा लिए। अगर आप ये बॉर्डर यहाँ पे चौड़ा चाहती हैं तो आप यहाँ पे ग्यारह फंदे भी कर सकती हैं। अब देखिए वापस ये देखिए ये बूल पलटनी नहीं चाहिए, इस साइड नहीं जानी चाहिए, आपकी आगे की साइड ही रहनी चाहिए। यहाँ से अब हम चार फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। अब फिर से हम फंदा बढ़ाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। अब यहाँ से देखिए हम आगे एक, दो, तीन, चार। फिर से हम फंदा बढ़ाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। अब हम फिर से चार फंदे यहाँ पे बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार। अब हम यहाँ पे फिर से फंदा बढ़ाएंगे। तो ऐसे ही हम बना लेते हैं इसको लास्ट तक। ये देखिए लास्ट तक हमने ये बना लिया। अब लास्ट में मेरे पास देखिए पांच फंदे उल्टे हैं। जैसे मैंने स्टार्टिंग में पांच फंदे उल्टे रखे हैं वैसे ही हमने इस साइड रखे। अब उल्टी रो हम पूरा उल्टा बुनेंगे। ये देखिए ऐसे एक फंदा उतार लिया, दो, तीन, चार, पाँच। अब देखिए ये वाले फंदे हम ऐसे बुनेंगे। इनको थोड़ा सा आराम से बुनना है आपको, ज़्यादा खींचना नहीं है, नहीं तो ये लूज पड़ जाते हैं फंदे ऐसे वाले। ये देखिए ऐसे आप बुनेंगे तो एक भी फंदा आपका लूज नहीं पड़ेगा, नॉर्मल बुन के कंप्लीट हो जाएंगे। ये देखिए ऐसे। अब हम ऐसे ही पूरी रो लास्ट तक बना लेते हैं। ये देखिए उल्टे तरफ से हमने रो कंप्लीट कर ली लास्ट तक। अब देखिए हम यहाँ से पलट लेंगे और पहला फंदा हम उतार लेंगे, बूल अपने तरफ करेंगे। यहाँ पे हम चार फंदे उल्टे बुनेंगे, जो पांच फंदे हैं यहाँ पे उनको। ये देखिए तीन और दो पाँच। अब देखिए जो बढ़े हुए फंदे हैं उनको हम सीधा बुनेंगे इस रो में। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और नौ। ये देखिए नौ फंदे हमने ये सीधे बुन लिए, बूल अपने तरफ। अब यहाँ पे चार फंदे उल्टे, दो, तीन और चार। अब बूल को फिर से पीछे, नौ फंदे सीधे। इस तरह से हम ये रो, तीसरी रो सीधे तरफ से कंप्लीट कर लेंगे ऐसे ऐसे देखिए। तो हम इसको बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं आगे। ये देखिए तीसरी रो सीधे तरफ से हमने यहाँ पे कंप्लीट कर ली। लास्ट में हमारे पास पांच फंदे आ गए उल्टे, यहाँ से हम पलट लेंगे। अब चौथी रो हम इधर से पूरा उल्टा उल्टा बना लेंगे। सभी फंदे हम उल्टे बुन के कंप्लीट करेंगे ऐसे लास्ट तक। ये देखिए ऐसे तो हम बना लेते हैं। ये देखिए चौथी रो हमने उल्टे तरफ से कंप्लीट कर ली। अब देखिए अब पांचवी रो सीधे तरफ, जहां से देखिए हम जो हमने फंदे बढ़ाए हैं उनमें से हम दोनों तरफ से एक एक फंदा घटाएंगे। तो इसको हम उतारेंगे, चार फंदे बुनेंगे, दो तीन चार। ये देखिए अब जो देखिए हम ये देखिए चार बुन लिए, एक उतार लिया। यहाँ पे पांच फंदे हैं हमारे पास। अब देखिए जो हम सीधे फंदे बुन रहे थे, बढ़ाए थे, उनमें से हम देखिए इस तरह से ऐसे दो का एक कर देंगे इस साइड से। ये देखिए दो का एक हो गया। उसके बाद हम सीधा बुनेंगे, दो तीन चार पाँच छ सात, सात फंदे। ये देखिए छह फंदे हमने बुने और देखिए यहाँ पे ऐसे दो का एक, ये देखिए तो सात फंदे यहाँ पे रह गए, दो दो चार दो छह और एक सात, दोनों तरफ से एक एक फंदा घट गया। अब हम बूल अपने तरफ करेंगे, यहाँ से एक दो तीन चार। अब देखिए बूल को पीछे कर देंगे, इसको हम पलट के ऐसे सीधा कर लेंगे, दो का एक करेंगे ऐसे। उसके बाद देखिए दो तीन चार पाँच छः, छः बुने और यहाँ से ऐसे इस साइड से दो का एक, तो बीच में ये सात फंदे रह गए। बूल अपने तरफ करेंगे। अब यहाँ से हम चार फंदे उल्टे बनाएंगे। तो ऐसे ही हम दोनों तरफ से एक एक फंदा घटाते हुए लास्ट तक बनाएंगे। ये देखिए सीधे तरफ से हमने ये रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए उल्टे तरफ से हम इसको एक फंदा उतारेंगे, बूल अपने तरफ, पूरी रो उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे लास्ट तक ऐसे। देखिए तो हम बना लेते हैं। ये देखिए लास्ट तक हमने उल्टा रो ये बना ली है। अब देखिए हम वापस ये देखिए पांच फंदे उल्टे बुनेंगे, एक उतार लिया, पांच बुन लिया, बूल को पीछे करेंगे। देखिए इसको पलट के सीधा करेंगे, इस साइड से दो का एक कर देंगे ऐसे। ये देखिए दो तीन चार और देखिए यहाँ से ऐसे दो का एक करेंगे तो पांच। ये देखिए मेरे पास पांच फंदे बचे। ये देखिए यहाँ पे ये वाला इस तरह से बेल की डिजाइन डल के आ जाएगी इसमें, घंटी की इस तरह से। देखिए चार फंदे उल्टे, अब पूरी रो हमें ऐसे ही बनानी है। यहाँ से पलट के सीधा कर लेंगे इसको, दो का एक, उसके बाद दो, तीन, चार, और देखिए यहाँ से ऐसे दो का एक। अब मेरे पास देखिए एक, एक दोनों तरफ से एक एक फंदा कम होता जाएगा। तो हम ये रो कंप्लीट करते हैं। ये देखिए यहाँ पे आठवीं रो सीधी तरफ से कंप्लीट हो गई। नौवीं रो उल्टे तरफ से पूरी उल्टी ही जाएगी, उल्टी रो पूरा उल्टा ही अब जाएंगी सारी की सारी ऐसे। तो हम इसको भी कंप्लीट करेंगे। आप देखिए यहाँ से हम वापस एक फंदा उतार लेंगे, दो, तीन, चार और पाँच। अब बुल को पीछे कर देंगे, यहाँ पे हम दो का एक करेंगे। ये देखिए इस साइड से कर दिया, इस साइड से भी ऐसे कर देंगे। ये देखिए तो अब लास्ट में हमारे पास ये तीन फंदे रह गए। देखिए दोनों तरफ से घटते हुए जा रहे हैं फंदे, आपको इसी तरीके से घटाने हैं। ऐसे इसको पलट लेंगे, ऐसे दो का एक कर देंगे बैक तरफ से, और देखिए दो यहाँ से ऐसे दो का एक। तो ऐसे ही हम ये रो कंप्लीट करेंगे और उल्टी रो पूरा उल्टा बना के कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए उल्टी रो हमने कंप्लीट कर ली। अब मैं फिर से सीधी रो पे आ गई हूँ। एक फंदा उतारूंगी, भूल अपने तरफ, दो, तीन, चार, पाँच। अब देखिए मेरे पास ये तीन फंदे बचे हैं। तो देखिए इसको हम ऐसे करेंगे, इसको निकाल देंगे, इसको इस सिलाई पे लाएंगे, इसको हम ऐसे फ्रंट पे लाएंगे ऐसे। देखिए अब यहाँ से हम तीन का एक कर देंगे लास्ट में। जब सबसे लास्ट में तीन फंदे बचेंगे तो आपको ये तीन का एक करना है इस तरह से। और देखिए ये डिजाइन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। अब हम वापस चार फंदे उल्टे बुनेंगे और देखिए आप देखिए इस तरह से भी कर सकते हैं। इसको ऐसे दोनों को ले लीजिए और ऐसे पलट लीजिए, जो आपको इजी लगे वो आप कर लीजिए। पलट लिया, अब यहाँ से ऐसे तीन का एक कर देंगे, तब भी ये ऊपर आ गया फंदा। देखिए फंदा ये बीच वाला ऊपर आना चाहिए। अब यहाँ से दो, तीन, चार, अब देखिए इसको हमने ऐसे किया, निकाला, इसको यहाँ से ऐसे कर लिया और ये तीन का एक कर दिया। अब ये रो हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे और उल्टी रो हम पूरा उल्टा बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से उल्टी रो हमने कंप्लीट कर ली और ये देखिए ये बॉर्डर भी कंप्लीट हो चुका है यहाँ पे। अब देखिए टोटल मेरे पास इकसठ फंदे हैं।
तो अब हम यहाँ से सीधा बुनेंगे और इधर से उल्टा बुनेंगे और कैप की लंबाई को पूरा करेंगे। तो देखिए इधर से हम ऐसे सभी फंदे हम सीधे बुनेंगे। आप अपने हिसाब से फंदे लेके इसको बना सकती हैं। तो देखिए इस साइड से हम सीधा बुनेंगे और उधर से उल्टा बुनेंगे। तो ये प्लान बन के कंप्लीट होगा। हम इसकी लंबाई पहले कर लेते हैं, फिर हम आगे का आपको दिखाते हैं। ये देखिए मैंने इसकी लंबाई को पूरा कर लिया, मैंने प्लान बनाया है। आप चाहें तो यहाँ पे डिजाइन भी डाल सकती हैं। अब देखिए हम इसमें फंदे घटाएंगे। तो हमारे पास यहाँ पे तिरसठ फंदे हैं, जिसमें से हम नौ के मल्टीपल से फंदे इसमें हम घटाएंगे। तो यहाँ पे देखिए पहले हम एक फंदा उतारेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात फंदे हमने ये बुन लिए। अब दो का एक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे टोटल हमारे पास नौ फंदे हो गए। दो का एक कर दिया, सात बुन लिए। अब यहाँ से देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। अब देखिए यहाँ पे दो का एक ऐसे, उसके बाद देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, दो का एक। इस तरह से हम ये रो कंप्लीट करते हैं। ये देखिए इस तरह से लास्ट में भी हमारे पास इस तरह से दो का एक आना चाहिए। अगर आपके कम ज़्यादा फंदे हैं तो आप इधर उधर कर दीजिए। यहाँ पे देखिए हमने सात फंदे बुने, फिर दो का एक किया, यहाँ पे लास्ट में आपके पास आना चाहिए। अब उल्टी रो में हम कोई फंदा नहीं घटाएंगे, सिर्फ इसको हम उल्टा उल्टा बुनते हुए जाएंगे ऐसे। तो ऐसे ही हम ये रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए उल्टी रो हमने कंप्लीट कर ली। अब देखिए सीधी रो में हम इस फंदे को उतारेंगे और देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छः। पहले हमने सात फंदे बुने, अब हम छः बुनेंगे, अगले में पाँच, फिर चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक। इस तरह से फंदे ये घटाने। देखिए पहले हमने ये वाला दो का एक किया था, अब इसको हम ऐसे करके दो का एक कर देंगे। ये देखिए अब यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, और देखिए ये वाला फंदा है, इसको हम ऐसे दो का एक कर देंगे। अब देखिए ऐसे ही घटाते हुए जब ये एक फंदा यहाँ पे रह जाएगा और ये सारे फंदे एक एक करके हम घटा देंगे, फिर दिखाएंगे आपको। ये देखिए इस तरह से हमने फंदे घटा लिए हैं। देखिए यहाँ पे हमारे पास सिर्फ एक फंदा बचा है, एक ही वाला जो फरी हमने डाली है उसका फंदा बचा है, सभी में एक एक फंदा आगे बचे हुए हैं। तो अब देखिए हम इन फंदों को इस तरह से इस ऐसे कर लेंगे।
ऐसे। एक भी फंदा आपका छूटना नहीं चाहिए इसमें, नहीं तो यहीं से खुल जाएगा ये कैप। ये देखिए, इसको हमने ऐसे कर लिया, इस वाले धागे में ऐसे कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये नॉट लग गई, ये देखिए छोटी सी। अब आप चाहें तो यहाँ पे और एक बार कर सकती हैं, ऐसे बंद कर सकते हैं। यहाँ पे आप सीधे साइड फ्लावर लगा सकते हैं या जो भी आप लगाना चाहें, या पॉम पॉम भी लगा सकते हैं। देखिए यहाँ से हम पकड़ लेंगे मिलाते हुए। अब देखिए इसकी हम सिलाई कर देंगे ऐसे। जो फंदा हमने उतारा है उसी को हम लेंगे, ये देखिए ऐसे। इस तरह से पूरा सिल के हम कंप्लीट करेंगे ऐसे। ये देखिए, ये देखिए लास्ट तक हमने ये सिल दिया। और ये वाली बूल जो फंदे डाले थे इसको भी हम अंदर करके कट करेंगे। अब यहाँ से हम अच्छे से टक करके थोड़ा सा अंदर ले आएंगे। उसके बाद ये वाली बूल हम नोट लगाते हुए कट करेंगे। यहाँ से देखिए ऐसे, देखिए इस तरह से। आप चाहें तो देखिए यहाँ पे पॉम पॉम लगा सकते हैं या फ्लावर लगा सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे डोरी भी डाल सकते हैं। देखिए इस तरह से ये बनके कंप्लीट हो गया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.